जैसा कि आपको पता है कि फूड एंड न्यूट्रिशन पूरा चैप्टर एक्सप्लेन किया जा चुका है, ठीक है। अब वो फूड एंड न्यूट्रिशन को एक्सप्लेनेशन में आप लोगों को बताया गया है कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में, fats, proteins, minerals, vitamins, minerals, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को बताया गया है roughage, water, balance diet, cooking food, way of cooking food, preserving food, these are boiling, canning, freezing, dehydration and exercises. इसलिए आपको दोबारा वीडियो दिखा रहा हूं ताकि आप लोगों को क्लियरली समझ में आ जाए कि क्या-क्या पढ़ाया जा चुका है, ठीक है। और आपको ये कॉपी में भी करना है, पीडीएफ प्रोवाइड करा दी गई है, आप उसे पीडीएफ को कंप्लीट करके सैटरडे को मेरे पास भेजोगे, ठीक है। Now we will learn about digestive system. You know, food is very important for human beings. If we eat, eat food, then the internal organs helps to digest this. जो हम लोग खाना खाते हैं उसको हमारे इंटरनल ऑर्गन्स क्या करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं। लेकिन उसको डाइजेस्ट करने के लिए एक ऑर्गन्स की जरूरत नहीं होती। हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स हैं जो हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। अब फूड डाइजेस्ट करने के लिए हमारे बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं। We know that human body is made up of various organs. जैसा कि हमें पता है हमारी बॉडी विभिन्न प्रकार के अंगों से मिलकर बना हुआ है। Some organs do not function alone. कुछ ऑर्गन्स ऐसे हैं जो अकेले काम नहीं कर सकते हैं, वो, uh, टू वर्क टुगेदर, वो साथ-साथ काम करते हैं। A specific system carries out a certain kind of work. यही एक जो विशेष प्रकार का जो कार्य है ये इनके द्वारा संपन्न होता है। सबसे पहले आते हैं स्केलेटन सिस्टम के बारे में। स्केलेटन सिस्टम जो है आपका नंबर वन इसमें फिल करोगे, क्योंकि स्केलेटन जो आपकी ये बॉडी दिख रही है ये स्केलेटन सिस्टम के अंदर आएगी, ठीक है। ये आपकी बॉडी का जो स्ट्रक्चर है स्केलेटन सिस्टम है। फिर उसके बाद नर्वस सिस्टम नंबर टू, तो नर्वस सिस्टम ये आपका नर्वस सिस्टम का फिगर है, तो इसमें नंबर टू फिल करना है, ठीक है। मस्कुलर सिस्टम, मस्कुलर सिस्टम आपका ये एक्सरसाइज कर रहा है इसलिए मसल्स डेवलप हो गई हैं, तो ये मस्कुलर सिस्टम हो गया है। सर्कुलेटरी सिस्टम, ये आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, इससे ब्लड हमारा, अ, और वाटर हमारा सर्कुलेट होता है, ठीक है।
सर्कुल अब रिस्पिरेटरी सिस्टम में क्या होता है? रिस्पिरेटरी सिस्टम में लंग्स का यूज़ होता है, इसलिए यहाँ पे नंबर फाइव डाला गया है, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम जिसके बारे में हमें आज स्टडी करना है, ये हमारा पिक्चर्स जो है डाइजेस्टिव सिस्टम शो करेगा, ठीक है। ये हमारे बहुत सारे इंटरनल ऑर्गन्स हैं। उसके बाद एक्सक्रीटरी सिस्टम जो हमारी किडनीज हैं वो हेल्प करेंगी नंबर सेवन पे। तो आपको वीडियो दिख रहा होगा। तो हमारे ये अलग अलग टाइप्स के सिस्टम है। लंग्स अलग तरीके से हमको ब्रीथिंग करने में हेल्प करता है। किडनीज हमारी ब्लड और वाटर को प्यूरिफाई करता है है ना। ये हमारा जो है सर्कुलेटरी सिस्टम है, जो बॉडी का टेम्परेचर वगैरह वाटर जो है सप्लाई करने में, सर्कुलेट करने में, है ना, विभिन्न प्रकार के अंगों में पहुँचाने का, ये हमारी बॉडी का ढांचा है जिसे हम लोग स्केलेटन बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारी मस्कुलर सिस्टम्स हैं जो हमारी मसल्स को डेवलप करता है, ठीक है। ये हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है जिसके बारे में हमें आज स्टडी करना है। तो सबसे पहले जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने से पहले स्टार्ट कहाँ से करते हैं? सबसे पहले हम माउथ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम खाना अपने मुँह में ले जाते हैं, ठीक है। थाली से जो भी मम्मी पकाती हैं उसे मुँह में रखते हैं, फिर थोड़ी देर चबाते हैं उसे। जब आपने देखा होगा, जब आप मुँह में फूड डालते हो तो आपके मुँह में सलाइवा प्रेजेंट होता है, ठीक है। वो फूड में मिक्स्ड हो जाता है और वो मिक्स्ड होने के बाद फूड पाइप के थ्रू वो आपके स्टमक में पहुँच जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक बैग होता है, गोल गोल बैग होता है, ये फूड आपका स्टमक में स्टोर हो जाता है। तो अब आप बताइए, जब आप खाना खाते हो तो क्या उसको आपके स्टमक में पहुँचने के लिए दो चीजें हेल्प करती हैं। एक तो चीविंग, जब आप चबाते हो, और दूसरा सलाइवा, जो सलाइवा आपके माउथ में प्रेजेंट होता है जिसे हम थूक बोलते हैं, वो फूड पाइप के थ्रू आपके स्टमक में पहुँच जाता है, ठीक है। तो डाइजेस्टिव सिस्टम क्यों जरूरी है? Digestive system is one of the most important system of human body. We know that our body needs food for growth and energy. जैसा कि हमें पता है, डाइजेस्टिव सिस्टम हमारी बॉडी के लिए बहुत ही आवश्यक है और जब हम खाना खाते हैं तो हमसे हमारी बॉडी उसे ग्रोथ करती है और उससे हमको एनर्जी मिलती है। The food we can not we eat can not go straight into Different part of our body. जब हम खाना जो भी खाते हैं वो सीधे अलग-अलग बॉडी के पार्ट्स में नहीं पहुँचता है। वो कैसे पहुँचता है? It needs to be broken down into substances. अब ये छोटे-छोटे सब्सटेंसेस में ब्रोक हो जाता है, टूटता है, बिखरता है, which can be easily absorbed by the body. अब बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनको आसानी से छोटे-छोटे जो पार्ट्स हैं आसानी से क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। Food in our body is absorb through digestion. अब ये डाइजेशन के थ्रू एब्जॉर्ब करते हैं। आप लोगों ने सोचा होगा कि ये जो हम खाना खाते पेट में चला जाता है उसके बाद बाहर निकल जाता है। नहीं, जब आपका फूड जो है पेट में, स्टमक में स्टोर हो जाता है तो वहाँ छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड होता है। न्यूट्रिशंस अलग हो जाते हैं, जैसे कि फैट्स अलग, कार्बोहाइड्रेट अलग, है ना, विटामिन्स अलग, प्रोटीन्स अलग, मिनरल्स अलग। तो ये क्या होता है, ये फिर अब्जॉर्ब होता है। जब डाइजेशन स्टार्ट होता है तो धीरे-धीरे, जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि जूस निकालते हैं, है ना, किसी भी एप्पल का या फिर पाइन एप्पल का, है ना, या फिर ऑरेंज का, तो उसमें से देखिए कुछ ऐसा वेस्ट रह जाता है जिसको बाहर निकाल देते हैं। लेकिन उसके लिए एक मशीन होती है, जूस को निकालने के लिए एक मशीन होती है। वैसे ही हमारी बॉडी में एक मशीन है। मशीन क्या करती है, उन सारे फूड को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करती है। ठीक है, छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद फिर उस फूड को क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। The process by which food is broken down into simpler form, यानी कि एक ऐसी प्रक्रिया जिससे हमारा फूड जो है छोटे-छोटे पार्ट्स में डिस्पोज हो जाता है, that it can be absorb by the body, और ये बॉडी के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। This called digestion, ये डाइजेशन कहलाता है। अब डाइजेशन स्टार्ट कहाँ से? सबसे पहले डाइजेशन स्टार्ट होता है माउथ से। सबसे पहले आपने खाना लिया, मुँह में डाला, चबाया, उसमें सलाइवा मिक्स हुआ, फिर अपने आप फूड जो है फूड पाइप से वो स्टमक में पहुँच जाता है। अब स्टमक में आपका पैनक्रिएज होता है। पैनक्रिएज क्या करता है, इसमें मिक्स होता है, ये छोटे-छोटे पार्ट्स में फूड को डिवाइड करता है। गाल ब्लैडर होता है जिससे आप सांस लेते हो, लीवर होता है, जो आपकी फूड को, सब्सटेंस को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। उसके बाद ये फूड पहुँचता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में जब आपका फूड पहुँचता है, फिर यहाँ भी ब्रेक होता है। फिर जो आपका वेस्ट मटेरियल होता है वो आपके लार्ज इंटेस्टाइन में पहुँचता है। फिर लार्ज इंटेस्टाइन में मूव करते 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 वो एनएस के थ्रू बाहर निकल जाता है। ठीक है, जैसा कि आपको पता है कि फूड डाइजेस्टिव सिस्टम में जो वेस्ट मटेरियल होता है वो आपकी बॉडी से बाहर वेस्ट निकलता है। ठीक है, आप लोग टॉयलेट करते हो, पानी इतना सारा पीते हो, लेकिन टॉयलेट करते हो तो क्या उतना यूरिन निकालते हो? नहीं। तो उसके लिए एक भी एक प्रोसेस है यूरिन को निकालने के लिए भी। ठीक है, और जो आपका एक्सक्रेशन होता है, जो आप मेल न्यूट्रिशन होता है, ठीक है, उसको निकालने के लिए भी एक प्रोसेस है। तो उसको निकलने के लिए भी एक जगह चाहिए। ठीक है, वो आपके बॉडी में प्रेजेंट है। तो वो अब क्या करेगा, जो भी आपने वेस्ट है उसको बॉडी में अगर ज़्यादा दिनों तक स्टोर करोगे तो आपकी बॉडी के ऑर्गन्स फंक्शन करना बंद कर देंगे। जब फंक्शन करना बंद कर देंगे तो आपकी बॉडी जो है बीमार होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको पता है कि जब लीवर खराब हो जाता है, जो लोग ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, जो ज़्यादा शराब पीते हैं, जब लीवर खराब होता है तो उनके बॉडी के जो और भी पार्ट्स हैं वो धीरे-धीरे काम करना बंद कर देते हैं, उनको भूख नहीं लगती है, है ना, तो फिर उनकी बॉडी धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाती है और भी और भी आपके बॉडी के फंक्शंस वर्क करना बंद कर देते हैं, जिससे कि आपकी कभी-कभी उससे डेथ भी हो जाती है। किडनी, है ना, किडनी भी आपके एक तरीके का सिस्टम है, है ना। Let's see the exercise. Our body needs food for growth and हमारी बॉडी को ग्रोथ करने के लिए जरूरी है फूड, और क्या जरूरी है? ब्रेक करने के लिए, डिस्प्ले करने के लिए, नन ऑफ these या एनर्जी, यानी कि ग्रोथ एंड एनर्जी के लिए फूड जरूरी है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एनर्जी। ठीक है, process in which food is broken down is called, क्या कहलाता है? डाइजेशन। एक ऐसी प्रक्रिया से जिससे फूड छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड होता है उसे क्या कहते हैं? डाइजेशन कहते हैं। ठीक है, the hollow muscular bag is called stomach. आपके बॉडी में जो मस्कुलर बैग होता है, जो खोखला होता है, जहां पे फूड स्टोर होता है, उसे क्या कहते हैं? स्टमक कहते हैं। ठीक है, largest organ in our body is लिवर, ठीक है, कौन सा ऑर्गन है? Liver. We should eat our meals at fixed time, हमें हमेशा फिक्स्ड टाइम पे फूड खाना चाहिए। एनी टाइम कभी भी, बिल्कुल गलत। ओनली इन मॉर्निंग, बिल्कुल रॉन्ग। ओनली एट नाइट, बिल्कुल रॉन्ग। फिक्स टाइम पे खाना चाहिए, ठीक है। ये आपकी फिल इन ब्लैंक्स हैं। सलाइवा, अभी भी मैंने बताया ना, mouth mixed with food, saliva in the mouth, तो सलाइवा होता है माउथ में, वही आपके फूड में होता है। लाइक हॉलो बैग मस्कुलर, अभी अभी बताया, stomach. Large intestine absorb the waste food, तो वेस्ट फूड को लार्ज इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब करती है। The process of digestion start in the mouth, back stomach से नहीं होता है, डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? माउथ से। Is the largest organ of our body, liver, liver is the largest organ. आप लोग इसे बुक में कंप्लीट कर लोगे आज का आज। Okay, thank you, thank you for watching this video, have a nice day.